इस वीडियो में हम प्रशनावली 3.2 बहुपद में बहुपदों के भाग के अबारे में पढ़ेंगे यह राजसान बोर्ड की तीसरी प्रशनावली है और NCRT की दूसरी प्रशनावली है इसका नाम है बहुपद पहला प्रशन है इसमें विभाजन अल्गोरिफम का प्रियोग करके FX को GX से भाग देने पर भागफल था शेशफल ग्याद कीजिए FX और GX आपको दो बहुपद दे रखे हैं और FX में GX का भाग देकर भागफल और शेशफल ग्याद करना है आपको लिखने कैसे हैं बागफल और शेशफल ये हमेशा द्यान रखना है कि X की सबसे बड़ी गाद सबसे पहले फिर उससे चोटी फिर उससे चोटी यानि गटते वे करम में लिखनी है जैसे इसमें देखो यहाँ पर X की गाद कितनी है? 3 यहाँ कितनी है? 2 यहाँ कितनी है? 1 यहाँ कितनी है? 5 यह मैं pen का color change कर लेता हूँ यह देखिए यानि गाते 3 हैं फिर 2 हैं फिर 1 हैं और फिर आचरपद है सही करम में है इसको ऐसा कैसा लिख दो आप यहाँ गया आपका 3 X की गात 3 प्लस X की गात 2 प्लस 2 X प्लस 5 और यह भाग यहाँ पर बंद कर दिया हमने इसी प्रकार भाग देना है हमें GX का GX में भी सबसे बड़ी गात का पद है X की गात 2 प्लस का है यह फिर 2 X X की गात 1 और फिर आचरपद इस करम में इसको लिखेंगे X की गात 2 प्लस 2 X प्लस 1 यहाँ गातों के गटते हुए करम में लिखना है ठीक है प्रिशन देख लिए आप भाग देना अब इसको उपर कर देता हूँ भाग देखे कैसे देना है यहाँ जो भाज्य है यानि जिस संग्हा में भाग देना है उसका पहला पद आपको देखना है सबसे बड़ी गात वाला पद कितना है 3 X की गाते 3 और इसी प्रकार जो भाज्यक है उसका पहला पद देखना है कितना है X की गात दो यानि सबसे बड़ी गात काम पहले लिखते हैं क्या जाएगा 3 कि जगा 3 X की गात 3 उपर है और 2 नीचे है गात कितनी बचेगी X की एक गातें उपर जाके कट जाएंगी या आप काट भी सकते हो X की गात 3 को क्या लिखोगे X गुणा X गुणा X किसी भी प्रकार से आपको जैसे ठीक लगे और नीचे X गुणा X दो बार आएगा दो बार कट जाएगा एक बार बच जाएगा या तीन गात में से नीचे वाली दो गात उपर ले जाके गटा दीजिए जैसे भी आपको ठीक लगे तीन X ये आगया हमारा बागफल बागफल कहा लिखेंगे हम उपर यहां लिख रहा हूँ मैं ये लिख दिया हमने बागफल कितनी बार बाग गया तीन X बार फिर हम क्या करते हैं तीन X को इससे गुणा करेंगे इन तीनों से क्यों देखो हम ऐसे ही तो करते हैं एक रफ लिक करके दिखाता हूँ आपको जैसे 21 में बाग देते हैं हम 6 का 6 दूनी यहां क्या लिखते हैं वई इन दोनों का गुणा 6 दूनी यहां क्या लिखते हैं हम इन दोनों का गुणा यहनी बाग फल का और भाजक का गुणा यहां पर लिखते हैं 6 दूनी च्छे एक्स की गुणा किया 2X से ध्यान रखना यह दिए X की गुणा दो नहीं आता है तो X की गाद 2 के नीचे नहीं लिखना है 3 गाद के पद के नीचे 3 गाद का पद लिखना है 2 गाद के पद के नीचे 2 गाद का 1 गाद के नीचे 1 गाद का और अचर पद के नीचे अचर पद अगर वो वैसा नहीं है उपर कोई पद मालो x की गाद 2 उपर होता ही नहीं और नीचे x की गाद 2 आ जाता तो इसको हम लिखते हैं last में आगे वाले सवालों में मैं ऐसा समझाओंगा आपको फिर 3x x square से गुणा हो गया 2x से गुणा हो गया 3x को 1 से गुणा करें तो क्या है जाएगा plus का 3x x के नीचे x अब गटाते हैं गटाते हैं यह माइनस का हो जाएगा यह माइनस का हो जाएगा यह माइनस 3x की गाद 3 plus के 3x की गाद 3 माइनस के यह कट गए माइनस 6x square और plus x square कितने बचेंगे माइनस के 5x square माइनस 3x और plus 2x कितना बचा माइनस का x और आगे बच गया प्लस का पांच फिर इसी प्रकार से यहां सबसे बड़ी गात कापद क्या है माइनस पांच X की गाते दो बटे यहां यही आएगा हमेशा X की गाते दो यहां नीचे बटे में तो यही रेना है बाजक का X की गात दो X की गादो से X की गादो कट किया क्या आ गया माइनस से 5 यहां मैंने रफखाम कर रखाए माइनस 5 कितनी बार बाग गया माइनस 5 बार यहां लिख दिया मैंने माइनस 5 माइनस 5 को क्या करना है अब इन तीनों से गुना करना है माइनस 5 को x² से गुणा किया क्या आ गया माइनस 5 x² माइनस 5 को प्लस 2x से गुणा करोंगे तो क्या जएगा माइनस 5 दुनी 10x x के नीचे x और माइनस 5 को प्लस 1 से गुणा किया माइनस 5 एकम 5 क्या जएगा ये ये प्लस का हो जएगा ये भी plus का हो जाएगा ये भी किसका हो जाएगा? plus का 5X square प्लस के 5X square माइनस के plus 10X माइनस X 10X में से 1X गटाया कितना आ गया? 9X और 5 प्लस के ये भी 5 प्लस के 5 और 5 प्लस के 10X उत्तर लिखने हैं आप ये तो हमारा क्या आ गया? भागफल कुछ और step द्यान में रखनी होती है तो उनके लिए जैसे इसका दूसरा भाग है fx बरावर x की गाद 3 माइनस 3x की गाद 2 प्लस 5x माइनस 3 और gx का मान है x square माइनस है 2 आप अपनी पुष्टक में भी भी देख सकते हैं ये थोड़ा सा ठीक लिख देता हूँ मैं 2 अब देखो इसमें भाग देना है fx में gx का यहां इस प्रकार से हम भाग काचिन बना लेते हैं गाद देखो गाद 3 2 x की गाद 1 अचरपद सही है लिखती जिए x की गाद 3 माइनस 3x की गाद 2 प्लस 5x माइनस 3 बन बाज़क में x की गाद 2 फिर एक गाद का पद है यह नहीं अचरपद ही दे रखा है तो सही लिख रखा है x स्क्वाइर माइनस से 2 क्या करना है यहां जो पहला पद है x की गाद 3 यहां लिख लीजिए यह x की गाद 3 में किसका बाग देना है बाज़क की सबसे बड़ी गाद का जो सबसे पहले ही लिखते हैं x की गाद 3 में x की गाद 2 का बाग देंगे x की गाद कितनी बचेगी एक यह लिख दिया उपर अब इसको क्या करना है इन दोनों से गुणा x को x स्क्वाइर से गुणा किया x की गाद 3 x को माइनस 2 से गुणा करोगे आएगा माइनस 2x अब इसके नीचे नहीं लिखना यह क्या है x की गादे 2 है और x को माइनस 2 से गुणा करने पर क्या आता है माइनस 2x तो यह यहां लिखेंगे x के नीचे x का पत गाद 2 के नीचे गाद 2 लिखेंगे क्या जाएगा यह, यह माइनस हो जाएगा, यह माइनस का, प्लस हो जाएगा X की गात 3, प्लस का एर X की गात 3, माइनस का यह कट गए यह आगया माइनस 3X स्क्वाइर, इसका चिन मत बदल देना, उपर वाले का चिन नहीं बदलता 5x प्लस 2x कितना हो गया 7x और आगे है माइनस का 3 फिर वही काम करना है यहां सबसे बड़ी गात कापत कितना है 3x स्क्वाइर यहां कितना है वही x स्क्वाइर x स्क्वाइर से x स्क्वाइर कट गया किया आगे माइनस से 3 बागफल में हमने लिख दिया माइनस से 3 माइनस 3 को इन दोनों से गुणा करो माइनस 3 को X स्क्वाइर से गुणा करोगे माइनस 3 को माइनस 2 से गुणा करोगे माइनस को माइनस से गुणा किया प्लस 3 दूनी 6 ये प्लस का 6 संख्या के निचे या केली संख्या क्योंकि X नहीं है ले इसमें माइनस माइनस का प्लस हो गया यह प्लस का माइनस का तो प्लस हो गया चिन बदलना है हमें निचे वालों का या सीधा गटाते हैं या फिर चिन बदल कर क्या कर देते हैं यहाँ बाजक में एक्स की जितनी गात है यदि सेशफल में उससे कम गात आ जाती है तो बाग वहाँ पर समापत हो जाता है यहाँ गात कितनी आ गई एक बाजक में गात कितनी है दो इसलिए समापत हो गया यदि गात यहाँ पर दो आजाती या दो से बड़ी होती तो हम भाग करते रहते तो जैसे ही सेशफल में भाजक यानि भाग देने वाली संग्या से गात कम आती है भाग समापत जाता है यह आगया हमारा सेशफल और यह आगया हमारा भागफल तो इस प्रकार से आप इन सवालों को हल कर सकते हैं अगले वीडियो में मैं आपको कुछ और प्रशनों को हल करके बताऊगा